AMCA यानि Advanced Medium Combat Aircraft AMCA क्या है अगर हमें इसे एक सब में समझना है तो AMCA भारत का 5th Generation Fighter Aircraft होने वाला है इसकी पहली फ्लाइट 2024 में एक्सपर्ट की जारी है और भारते वाय उसेना में इसे 2030 तक सामिल करने की बाद चल रही है यानि ये भारत के अगले दशक का Fighter Jet होने वाला है नमस्कार दोस्तों मैं साहल चौदरी आप सब कर स्वागत करता हूँ आप ही के चैनल India Talks पे H.A.L. का AMCA यानि भारत का 5th Generation Fighter Aircraft का प्रोग्राम इसे ADA यानि Aeronautical Development Agency डिजाइन कर रही है और डिजाइन होने के बाद इसके जो प्रोडक्शन का काम है उसे हिंदुस्तान Aeronautics Limited करेगी इस बार बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर के लोगों को भी इसमें मिलाया जाएगा अगर AMCA की खुबियों की बात करे तो ये एक सिंगल सीटर विमान होने वाला है इसमें दो इंजिन होगा और ये एक स्टेल्थ विमान होगा साथी साथ इसे हर वेदर में उड़ाया जा सकता है और ये एक मल्टी रोल फैटर होगा AMCA की डिजाइन के उपर एक डिटेल्ड स्टडी फेवरी 2019 में सुरू हो चुका है और 2024 में पहला प्रोटोटाइप इसका त्यार हो जाएगा और 2024-25 में इसे टेस्ट कर लिया जाएगा भारत पहले अपने 5th generation fighter aircraft बनाने के लिए रशिया के साथ एक कोलाबरेशन में काम कर रहा था और दोनों मिल करके FGFA बना रहे थे लेकिन रशिया ने जो important technology से उसे भारत को देने से इंकार कर दिया यानि पैसे देने के बावजूद भी रशिया जो important technology है वो transfer नहीं कर रहा था इसलिए भारत ने जो FGFA का प्रोग्राम है उसे बीच में ही छोड़ दिया और फैसला किया कि भारत अपने दम पर अपने technologies डेवलप करेगा एक 5th generation fighter aircraft को बनाएगा भारत के FGFA प्रोग्राम छोड़ने के बाद एर स्टाफ RKS भतोरिया का ये बयान भी आच चुका है कि DRDO को किसी भी हालत में इस project को पूरा करना होगा यानि कि जो important technologies रूस भारत को नहीं देना चाहता है उसे अब DRDO को ही अपने laboratories में त्यार करना होगा और भारत की जो agencies इसे बना रही है उनको swapना होगा in time ताकि इन सारे technologies को इसके अंदर integrate किया जा सके और एक खतरनाक fighter jet बनाया जा सके इंडियन Air Force ने अब ठान लिया कि वो किसी बड़े देश का मूँ नहीं देखेगी वो full control चाहती है अपने सारे technologies के उपर और इसलिए अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि इंडियन Air Force को और बाकी जितने भी agencies इससे जुड़ी वी उनको यह ultimatum दे दिया गया कि उन्हें किसी भी हालत में 2024 तक इसे उड़ाना है अब AMCA का प्रोग्राम भारत के priority list में शामिल हो चुका है और बहुत ही जल्द इसके उपर जो funding है वो भी cabinet committee and security से clear करवा लिया जाएगा अब AMCA भारत का सबसे महतवकांसी project है तो इसके खूबियों की भी बात कर लेते हैं सबसे पहरे on paper क्या क्या दिखता है उसकी बात करेंगे उसके बाद मैं आपको अपने सुबान में समझाओंगा कि इन सब क्या मतलब है इस aircraft को एक multi roll combat aircraft के तोर पर develop किया जा रहा है यानि इसकी जो खूबिया है उनमें शामिल होगा एर में superiority बनाना, ground attack करना, bombing करना, दूसरे aircraft को intercept करना, उनके उपर strike करना और क्योंकि इसे navy के लिए भी बनाया जा रहा तो इसमें कई सारे naval खूबिया भी होंगी जैसी अलग-अलग वाट्शिप्स को ढूड़ना और उन्हें तबाह करना इस aircraft की जो सबसे खास बात होगी वो ये कि इसमें super cruise और stealth technology दोनों ही मौजूद होंगे आप जानते हैं stealth technology अमेरिका की महारत है इसमें कोई aircraft radar cross section से बच जाता है और जो super cruise करने की शमता है वो रशिया की महारत है ये जो विमान होते हैं जैसे सुकोई ये काफी अच्छे से move और turn कर सकते है और इनका thrust weight ratio बहुत अच्छा होता है पर भारत अपने AMCA में इन दोनों खूबियों को मिला देगा यानि best of east और best of west को मिला करके सबसे बहतरीन fighter jet बनाएगा इसके साथ साथ इसमें advanced ASA radar लगा होगा और इसमें data fusion की समता होगी और बहुत advanced avionics होगा जो किसी भी previous gen के fighter aircraft को दबा सकता है उन्हें mark गिरा सकता है नेवल तेजस और मिकोयान मिक 29K के साथ मिल करके service देगा अपने नेवल वेरेंट के साथ मिल करके जो AMCA है ऐसा माना जा रहा है कि वो इंडियन एरफोर्स का majority of aircraft होगा 2030 के बाद यनि 2340 के बीच भारतिय वायू सेना और भारतिय नो सेना में जादा तर जो aircraft होंगे वो AMCA और AMCA मार्क 2 ही होंगे आपको एक और बात बता दू कि AMCA भारत द्वारा डेवलप किया गया तीसरा सूपर्सोनिक जट होगा भारत में जो पहला सूपर्सोनिक जट बनाया था वो था HL मारूत वो 1960 में बना लिया गया था उसके बाद आया HL तेजस इसके बाद AMCA तीसरा सू आपके लिए यह सब बहुत कंफ्यूजिंग होगा तेजस मार्क 1, 1A, 2, AMCA आपको समझने आरोगा इन सब में से किसका क्या रोल है तो मैं सहुझ रहा हो कि आपको नेक्स्ट वीडियो तेजस के उपर बना दू जिसमें आपको तेजस 1, 1A और मार्क 2 के बीच का फरक समझा दूँगा और ये भी बता दूँगा कि तीनों कब कब बनके त्यार होने वाले पर अभी अगर हम अपने सारे एरक्राफ्ट को फॉरें के एरक्राफ्ट से कंपार करें उनका रोल समझने के लिए सबसे पहले हम सुरुआत करते हैं तेजस से जो HAL तेजस था उसे कंपार कि JF-17 से जो भारत का HAL तेजस है वो MiG-21 को रिप्लेस कर रहा था ये दोनों ही लाइट वेट के एरक्राफ्ट माने जाते हैं और MiG-21 की ही तरह जो HAL तेजस है उसका काम होगा भारत में जो एरक्राफ्ट है उनके क्वेंटिटी को बढ़ाना क्योंकि क्वेलिटी के साथ दाव के एरक्राफ्ट हैं इनका काम है कि जादा क्वेंटिटी में प्रड्यूस होकर के भारत को एक एयर टाइम प्रोटेक्शन देना शांती काल में इनका फंशन होता है कि हवाई सीमा की सुरक्षा करना और दुस्मन के किसी भी फाटर जेट को इंटरसेप्ट करना और य इंटर्नल सिस्टम में वो दो-तिन अलग करके थोड़ा मोडिफाई कर दिया गया है तेजस मार्क 1A में अब तेजस मार्क 2 की बात करें तो ये एक मीडियम वेट का फाइटर जट होने वाला ये भी एक सिंगल इंजिन का ही होगा और इसका डिजाइन जो होगा वो तेजस म मार्क 1 और 1A से थोड़ा अलग होगा इसका विंग साइज हाइट वेट सब कुछ बड़ा होगा इसका जो वजन है वो भी काफी जादा होगा जिसके वज़े से जादा भार अपने साथ ढोने में भी सक्षम होगा इसके जो हाट पॉइंट्स है यानि मिसाइल फिट करने की जगा वो भी जादा होंगे यानि ओवरॉल यह जादा बड़े साइस का और जादा कैपेबिलिटी वाला फाइटर जेट होगा अगर आप तेजस मार्क 2 को कंपैर करना चाहें तो आप इसे साब, ग्रिपन, यूरो फाइटर, टाइफून या फिर पाकिस्तान के F-16 से भी क होगा, इसे लिए यह दुनिया के जो सबसे टॉप अफ जालाइन एरक्राफ्ट हैं, F-22, F-35, इन सब को टकर देगा, AMCA प्रोग्राम को पहले लाया गया था भारत के डसॉल्ट मिराज 2000 और जैगवार साथिचात मिक 27 जो विमान है, और फ्यूचर में मिक 29 को रिप्लेस कर करने के लिए एक ऐसा एरक्राफ्ट ढूंडा जा रहा था जो इन सब की जगा ले पाए, पर बाद में दीरे दीरे भारत का जो FGFA प्रोग्राम था वो पीछे हटने लगा, इसलिए भारत ने यह तैग कि वो जो अपना पूरा फोकस है वो AMCA की उपर लगाएगा, और AMCA को एक 5th generation fighter aircraft बना देगा, एक ऐसा aircraft बनाएगा जो कि stealth technology से less होगा और दुनिया के जो सबसे बहतरीन aircraft है उनको यह टकर दे पाएगा, यानि भारत के जो Air Force की priority list है उसमें भी सबसे उपर AMCA है और सबसे जो advanced fighter jet भारतिय वायू से ना अभी envision कर पा रही है, वो AMCA ही है, AMCA और 2030 के बाद से भारतिय वायू से ना अपने जितने भी defense procurements हैं वो भारत से ही करेगी, यानि सिर्फ भारत में बने हुए fighter jets का ही इस्तमाल करेगी, 2030 के बाद से कोई भी विदेशी fighter jet को खरदा नहीं जाएगा, तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो AMCA की उ अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो जल्दी से आके हमें like दे दो और इस वीडियो को share कर दें अपने WhatsApp और Facebook के दोस्तों के साथ, हमने हमारे नए चनल बलिदान के उपर सुखोई का एक वीडियो अपलोड किया, जिसे देखने के लिए आप description में जाके click कर सकते ह लिए के link पर और ऐसे वीडियो देखने के लिए इंडिया टॉस को subscribe करें तो मिलता है अगले वीडियो में तब तक के लिए thanks for watching